नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका आज की इस वीडियो में। और आज हम करने वाले हैं भाई होंडा सिटी के एडास फंक्शन की टेस्टिंग। हाल ही में होंडा सिटी को जो है वो होंडा ने लॉन्च कर दिया है। आपको वी वेरिएंट से जो है वो एडास मिलने लग जाते हैं। मैनुअल ट्रांसमिशन साथ के साथ ऑटोमेटिक दोनों में जो है वो एडास के फीचर मिलते हैं। अभी सामने जो है वो आप गाड़ी हमारी देख सकते हैं, ये जेड एक्स मैनुअल जो है वो ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी है। और अभी इसका पहला फंक्शन जो है वो हम आपको टेस्ट करके बताएंगे, जो कि है कोलाइजन मिटिगेशन ब्रेकिंग। गाड़ी हमारे सामने आ रही है और देखते हैं कि डिटेक्ट कर पाती है नहीं कर पाती, क्या कुछ जो है वो सिस्टम रहता है। तो गाड़ी ने सक्सेसफुली जो है वो मुझे डिटेक्ट किया, कोई भी ब्रेक जो है वो ड्राइवर ने इस टाइम पे प्रेस नहीं किए थे, तो गाड़ी अपने आप जो है वो रुक जाती है। होंडा सिटी में क्या है कि आपको सामने की तरफ यहाँ पे एक कैमरा दिया जाता है जो कि एडास के फंक्शंस जो है वो परफॉर्म करता है। इसमें रडार बेस्ड आपको एडास नहीं मिलता, लेकिन ये कैमरा इतना एक्यूरेट है कि आपको लेवल टू के जो है वो एडास फीचर यहाँ पे ऑफर करता है। आपको गाड़ी में टोटल सिक्स जो है वो एडास के फीचर मिल जाते हैं। जो आपने पहला फीचर देखा वो है इमरजेंसी ब्रेकिंग सिस्टम, जो कि गाड़ी अपने आप डिटेक्ट करेगी और अपने आप जो है वो ब्रेक करेगी। दूसरा फीचर जो गाड़ी में आता है वो आपको मिलेगा एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल। उससे क्या होगा कि आप एक बार जब अपनी गाड़ी को क्रूज पे लगा के छोड़ देंगे तो ये सामने वाली गाड़ी को जो है वो डिटेक्ट करती रहेगी और अपने आप जो है गाड़ी की स्पीड तेज करेगी और गाड़ी पे ब्रेकिंग जो है वो अप्लाई करेगी। लेकिन ये सिर्फ आपको 40 प्लस की स्पीड पे जो है वो ऑफर किया जाएगा। तीसरा फीचर जो है वो आपको ये प्रोवाइड करेगी लेन कीप असिस्ट का, यानी कि जो ये दो व्हाइट पट्टी आप देख रहे हैं, आपकी गाड़ी इन दोनों पट्टियों को डिटेक्ट करेगी और अगर आपकी गाड़ी इधर उधर होती है तो अपने आप जो है वो ये स्टीयरिंग को काटेगी, मतलब लेफ्ट राइट जो है वो असिस्ट आपको करेगी और लेन में रहने की जो है वो कोशिश गाड़ी अपने आप करेगी। तीसरा फीचर जो है वो भी लेन से रिलेटेड ही आपका आता है कि अगर आपकी गाड़ी लेन से बाहर चली जाती है इन एनी सिचुएशन, यानी कि अगर आप सो गए हो, आपका ध्यान नहीं था, आपकी गाड़ी लेन से बाहर चली गई, तो ऑटोमेटिक जो है वो ये गाड़ी को लेन में लेके आएगा। ये हो गए चार फीचर। पांचवा फीचर जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगा इसके हेडलैम्प में। गाड़ी असिस्ट करेगी, सामने से कोई हाई बीम लो बीम जो है वो गाड़ी आ रही है तो उस हिसाब से अपनी बीम्स को चेंज करेगी, यानी कि सामने से अगर कोई गाड़ी आ रही है तो लो बीम पे हो जाएगी लाइटें, अदरवाइज जो है वो हाई बीम पे यहाँ पे आपकी रहेगी। और छठा फीचर जो है वो आपको मिल जाएगा आपकी जो रेड लाइट पे बेसिकली काम आएगा, यानी कि जब आपके सामने वाली गाड़ी निकल जाएगी तो गाड़ी आपको अलर्ट जो है वो देगी, साउंड और विजुअल दोनों अलर्ट देगी कि भाई सामने वाली गाड़ी जो है वो चल पड़ी है, आप भी जो है अब चल पड़े। तो ये छह फीचर जो है वो आपको मिल जाते हैं होंडा सेंसिंग के साथ। एक एक फीचर को जो है वो हम टेस्ट करके बताएंगे कि कैसे काम करता है, किन सिचुएशंस में काम करता है और कितना एक्यूरेट जो है वो ये होने वाला है। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर चैनल पे नए हैं तो अभी के अभी जो है वो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपने होंडा सिटी का डिटेल वॉक राउंड नहीं देखा है तो ऑलरेडी हमारे चैनल पे वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। ओके, तो पहला टेस्ट आपने देख लिया, जब मैं खड़ा हुआ था तो गाड़ी ने सेंस किया और इमरजेंसी ब्रेकिंग जो है की। अब आता है दूसरा टेस्ट।
सामने जो है वो हमारे बंदे वहाँ पे खड़े हुए हैं। हम इस लाइन में जो है वो गाड़ी को फर्स्ट गियर में लेके जाएंगे और एकदम से जो है एक बंदा सामने आएगा, तब देखते हैं कि गाड़ी उसको डिटेक्ट कर पाती नहीं कर पाती। क्योंकि कई सिचुएशन होती है ना जब कुत्ते जो है एकदम से सामने आ जाते हैं या फिर कोई गाय वगैरह जो है वो सामने आ जाती है, तो उस सिचुएशन में क्या ये काम कर पाएगा वो चीज़ जो है वो देख लेते हैं। तो चलिए, मैंने फर्स्ट गियर में गाड़ी लगा दी है और एक्सेलेरेशन से जो है वो पैर हटा दिया है। गाड़ी जो है वो सात की स्पीड पे चल रही है और सामने जो है वो कैमरा लेके आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे जो है वो गाड़ी ने टेस्ट किया, मेरे को जो है यहाँ पे नोटिफिकेशन भी दी और साथ के साथ ब्रेकिंग भी लगाई और सक्सेसफुली जो है हमारा बंदा बच गया। तो ब्रेकिंग यहाँ पे ली और हमारी गाड़ी जो है वो बंद हो गई। देखिए मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ जो है वो ये एडास के फीचर यहाँ पे आते हैं होंडा सिटी में। ये इसका एक ये डिमेरिट है कि गाड़ी जो है वो बंद हो जाती है। अगर आपकी गाड़ी ऑटोमेटिक होती तो शायद ये बंद नहीं होती, लेकिन मैनुअल में भाई गियर तो जो है वो डाउन होगा नहीं अपने आप, तो इस वजह से गाड़ी बंद हो जाती है। टेस्ट नंबर टू अब हम कर रहे हैं। उनका कहना है कि भाई हम बहुत धीरे धीरे जो है वो गाड़ी के सामने आए तो इस वजह से डिटेक्ट हो गया। थोड़ा अब की बार जो है वो एकदम से आएंगे और फिर देखते हैं गाड़ी डिटेक्ट कर पाती है नहीं कर पाती। तो चलिए अपन पहले गियर में ही रखेंगे गाड़ी को, ज़्यादा स्पीड में नहीं रखेंगे भाई, पता नहीं कोई एक आधा सिस्टम अगर गड़बड़ हो गया तो फिर उसके साथ गड़बड़ हो जाएगी। तो वो सामने बैठा हुआ है, एक वीडियो जो है वो उधर से बन रही है। ब्रेक पे हमने पैर रखे गए हैं किसी भी सिचुएशन में और गाड़ी जो है वो बिल्कुल पास आ गई है। एंड यस, गाड़ी ने बिल्कुल डिटेक्ट किया, ब्रेक लगाए, लेकिन वो हट गया। इस वजह से गाड़ी ने शायद इमरजेंसी ब्रेकिंग स्टॉप नहीं की, लेकिन गाड़ी ने ब्रेक लगाए। यहाँ पे वार्निंग जो है वो भी दी।
भाई ब्रेक लिया था।
भाई ब्रेक लिए थे लेकिन शायद हट गए ना, इस वजह से फिर दोबारा जो है वो गाड़ी चल पड़ी। एक बार रुक जाना, कोई बात नहीं, थोड़ी सी लगेगी, पैरों पे बच जाएगा पैर।
हाँ, अब एक बार भाई एकदम है ऐसे।
सर हम कर लेते हैं, आप आगे, आप प्लीज आप आगे कर।
चलो अब अगला टेस्ट भाई एक बार कर लेते हैं। एक बार आप जो है यहाँ पे लेट जाइए रोड पे, थोड़ा सा ना
कुत्ता बन जाइए, मुर्गा बन जाओ आप। और
नहीं
देखते हैं, एक बार सेंस कर पाते। मैं ब्रेकिंग पे पैर रखूंगा बिल्कुल अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं सर, मुझे आप पे भरोसा नहीं।
गाड़ी पे तो भरोसा है यार, एआई पे भरोसा नहीं है।
<laughs> गाड़ी नहीं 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 है। <laughs>
तो भाई लेटने वाले पे तो एग्री नहीं कर रहे हैं। अब क्या है कि एक सिचुएशन हमने क्या रखी है कि जैसे कोई अपने को ओवरटेक कर जाता है, जैसे कोई गाड़ी ओवरटेक कर जाती है, तो फिलहाल हम एक पर्सन से जो है वो इस चीज़ को देखेंगे। गाड़ी अपनी धीरे धीरे चलेगी, राहुल जो है वो भाग के एकदम से गाड़ी के आगे आ जाएगा पीछे से, फिर गाड़ी जो है वो ब्रेकिंग कर पाती है नहीं कर पाती है वो देखेंगे।
एकदम ब्रेक मार कदा खिड़की नहीं लेकर आओ नीचे भीतर के बाहर ना
ओके, तो गाड़ी साथ पे चल रही है, राहुल जो है वो साथ साथ दौड़ रहा है, ये आगे जाएगा थोड़ा सा और फिर एकदम जाके खड़ा हो जाएगा।
रुकेगी रुकेगी।
ओके, गाड़ी ने सेंस किया यहाँ पे और जो है गाड़ी रुक गई, गाड़ी बंद हो गई।
भाई पिक्चर की बेइज्जती नहीं, गाड़ी में बैठूं यार ऐसे।
पहले गियर में ही थी, बंद हो गई।
कैसे नहीं रुकेगी?
चल भाई अगला अगला एक बार टेस्ट करते हैं, अगला फीचर ना।
नहीं तो अगला एक
तो दूसरा फीचर अब हम टेस्ट करने वाले हैं एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल का। एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल में क्या होता है कि गाड़ी सामने वाली गाड़ी को सेंस करेगी और उसके हिसाब से अपनी स्पीड कम या तेज करेगी। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसका जो क्रूज है वो 40 के बाद ही एक्टिवेट होगा। उसको एक्टिवेट करने के लिए आपको एक बार ये बटन दबाना है, उसके बाद आप प्लस माइनस से ही जो है इसको एक्टिवेट डीएक्टिवेट ये सारी चीज़ें कर पाएंगे। दूसरी चीज़, अगर 25 से नीचे आपकी स्पीड जाती है तो आपका जो क्रूज है वो ऑटोमेटिक डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सामने वाली गाड़ी को हम जो है वो 60 की स्पीड पे अभी चलाएंगे और अपने क्रूज को जो है हम 70 पे चलाएंगे। उसके बाद देखते हैं क्या कुछ होता है। अभी हम 40 की स्पीड से ऊपर जा गए, क्रूज जो है वो हमने अब एक्टिवेट कर दिया है।
प्लस दबा, दबाई रख, प्लस थोड़ी देर दबाई रख।
बोल तो बीच।
हम्म,
और ये जो है अब अपना 70 की स्पीड पे जो है वो चला गया है। सामने वाली गाड़ी को अब हम ब्रेक करवाएंगे। भाई ब्रेक ले थोड़े से। और जो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला बटन, ये है कि कितनी दूरी पे ब्रेक लगाने हैं। तो अब देखिए गाड़ी ऑटोमेटिक जो है वो ब्रेकिंग कर रही है। एक बार स्पीड बढ़ा, स्पीड। मैंने बिल्कुल हाथ हटा रखे हैं, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ पे गाड़ी जो है वो अपने आप स्पीड बढ़ा रही है। लेन जो है वो असिस्ट अभी नहीं कर पा रही क्योंकि वो 70 के बाद असिस्ट करती है, तो मेरे को स्टीयरिंग पे जो है वो हाथ रखना पड़ता है। उसने ब्रेक लिए, गाड़ी ने हमारे ऑटोमेटिक ब्रेक लिए। एक बार चला आगे, 25 से नीचे जो है वो गाड़ी अब आ गई। अब इसके बाद अपने आप स्पीड नहीं बढ़ाएगी, अब हमें एक्सेलरेट जो है वो करनी पड़ेगी। तो एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल में जो है वो मेजरली ये काम करेगा आपका हाईवे पे, क्योंकि सिटी के ट्रैफिक में तो भाई आपकी स्पीड जो है वो बार बार कम तेज़ होती रहेगी, तो ये कैंसिल जो है वो होता रहेगा। हाईवे पे परफेक्टली जो है वो काम करता है, कोई किसी तरह की दिक्कत नहीं है। अगर सामने वाली गाड़ी इमरजेंसी ब्रेक भी लगा देती है तो भी आपकी गाड़ी जो है वो इमरजेंसी ब्रेक अप्लाई करके कोलाइजन होने से जो है वो आपको बचा लेगी। चलिए अब लाइन का जो है वो थोड़ा सा देखते हैं, लेकिन यहाँ पे लाइंस अभी उतनी अच्छी प्रॉपर नहीं है, तो क्या कुछ जो है वो होता है वो चीज़ देखते हैं।
क्रूज पे कर दे, देख अब
अब जो है एक बार लेन देखते हैं असिस्ट करती नहीं करती। यहाँ पे टर्न है, सामने जो है वो गाड़ियाँ भी है, लेकिन यहाँ पे एक गड़बड़ हो गई कि गाड़ी की स्पीड जो है वो 60 से नीचे चली गई, तो ये लेन डिटेक्ट नहीं कर पाया। एक बार अगले पैच पे ट्राई करते हैं। एक्चुअली क्या है ना, ये लेन वाले के लिए अपने को प्रॉपर हाईवे जो है वो थोड़ा सा उसकी ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे लेन भी उतनी अच्छे से नहीं है ना, वाइट पट्टी अगर आप देख पाए, कैमरा भी भाई नहीं कर पाता ना, दिखती नहीं है अगर लाइन तो फिर कैसे डिटेक्ट करेगा। चलिए अब क्रूज कंट्रोल का हमने आपको बता दिया, एडेप्टिव वाला बता दिया, मिटिगेशन वार्निंग बता दी। लाइन का देखते हैं, हल्की फुल्की जो है वो आपको समझ आ गई होगी कैसे क्या करता है। एक दो क्लिप्स जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने पहले रिकॉर्ड की थी।
तो वो सब है। तो भाई ये थे होंडा सिटी के एडास से रिलेटेड सारे फीचर्स। देखिए सारे फीचर्स जो है वो काम के हैं मोस्टली, लेकिन जो एडास के फीचर्स होते हैं वो आपके हाईवे पे काम करते हैं। जो इसका कोलाइजन ब्रेकिंग सिस्टम है वो काफ़ी अच्छे से जो है वो काम करता है। एडेप्टिव क्रूज भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। लेन डिपार्चर का हम उतना टेस्ट नहीं कर पाए, टू बी वेरी सॉरी, लेकिन जो है आने वाले टाइम में हम वो भी टेस्ट करके बताएंगे। बाकी काफ़ी अच्छा जो है आपको वो सिस्टम भी मिलेगा। तो कैमरा बेस्ड ADAS सिस्टम और काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। वी वेरिएंट से आपको जो है वो ये मिल जाएगा और होंडा ने इसकी प्राइसिंग सिर्फ चालीस हज़ार रुपये से जो है वो इंक्रीज़ की है। तो काफ़ी अच्छी एक डील आपके लिए होंडा सिटी लेना जो है वो रहेगी। आप वी वेरिएंट चूज़ किए, मैनुअल के साथ एडास, सीवीटी के साथ एडास, कोई भी जो है वो आप ले सकते हैं। काफ़ी अच्छे फीचर जो है वो आपके लिए यहाँ पे होने वाले हैं। Thank you so much for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो give a thumbs up and channel को सब्सक्राइब करना जो है वो बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।